Hello everyone and welcome to English learning camp. आज हम पढ़ने लगे हैं adverb के बारे में। adverb का जो टॉपिक है ये english grammar में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और जो कन्फ्यूजन आती है वो ये आती है कि अगर हमारे पास एक सेंटेंस आ रहा है तो हमें ये समझ नहीं आती कि ये adverb बनता है या एडजेक्टिव बनता है। तो आज हम इसको एग्जांपल से समझेंगे, इसकी सारी काइंड्स को क्लियर करेंगे ताकि हमें पता चल सके कि अगर कोई वर्ड हमारे पास आ रहा है तो क्या ये adverb बनता है या एडजेक्टिव बनता है। Let's start. सबसे पहले हम ये क्लियर करते हैं कि adverb कहते किसे हैं। अगर आप adverb के वर्ड को, इटसेल्फ वर्ड को टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, ऐड में और वर्ब में, तो इसका क्या मतलब बनता है? वर्ब में ऐड करना, यानी कोई ऐसे वर्ड्स के बारे में हम बात करने लगे हैं जो वर्ब में ऐड होते हैं या हमें उसके बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देते हैं, उसको अच्छे से डिस्क्राइब करते हैं। अब इसको हम एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। Shamsa rides a horse carefully. Shamsa जो है वो घुड़सवारी करती है बहुत एहतियात के साथ। अब इसमें एक्शन क्या हो रहा है? राइड्स, वो कैसे किया जा रहा है? केयरफुली किया जा रहा है, यानी शमसा जो घुड़सवारी का काम कर रही है वो बहुत केयरफुली कर रही है। नेक्स्ट है Jameel receives the prize happily. Jameel खुशी से इनाम वसूल करता है। एक्शन क्या हो रहा है? रिसीव करने का, लेने का काम हो रहा है। और ये कैसे किया जा रहा है? खुशी से किया जा रहा है। तो ये दोनों वर्ड केयरफुली और हैप्पीली क्या कर रहे हैं? हमें एक्शन, राइड और रिसीव के बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, या हम यूँ कह सकते हैं कि ये इनको डिस्क्राइब कर रहे हैं, वर्ब को, काम को डिस्क्राइब कर रहे हैं, और यही adverb का काम है। adverb की कुछ काइंड्स होती हैं, आज हम उन काइंड्स के बारे में पढ़ते हैं। फर्स्ट काइंड है adverb of manner. A word that says how something happens is called an adverb of manner. Adverb of manner हमें आंसर करता है हाउ का, कैसे कोई काम कैसे किया गया। अब एग्जाम्पल्स इसको अच्छी तरह समझ लेते हैं। They were quarrelling angrily. Action क्या हो रहा है? क्वारलिंग, लड़ाई झगड़े का काम हो रहा है। ये कैसे किया जा रहा है? हाउ एंग्रीली, गुस्से से किया जा रहा है। तो एंग्रीली यहाँ पे मैनर है, adverb of manner. This car goes very fast. ये कार बहुत तेज़ी से जाती है। कैसे जाती है? The car goes how very fast. तो ये यहाँ पे adverb of manner है। The old man walked slowly. The old man walked, बूढ़ा आदमी चला, कैसे चला? हाउ स्लोली, आहिस्ता से चला। तो स्लोली यहाँ पे adverb of manner है। तो ऐसे वर्ड जो हमें हाउ का आंसर दें उन्हें हम कहते हैं adverb of manner.
नेक्स्ट है adverb of place. अब नाम से ही हमें समझ आ रही है, प्लेस जगह की बात करेंगे। A word that tells where something happens is called an adverb of place. ऐसे वर्ड जो हमें ये बताएं कि एक्शन किस जगह पे हुआ है, किस प्लेस में हुआ है, उन्हें हम कहते हैं adverb of place. अब इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। The children moved forward. The children moved, बच्चे ने मूव किया, वेयर किधर को किया, आगे की जानिब को किया, यानी बच्चे ने आगे की जानिब हरकत की। She should come in, she should come, उसको आ जाना चाहिए, कहाँ आ जाना चाहिए, इन अंदर आ जाना चाहिए। वेयर दे लिव, वेयर वो कहाँ रहते हैं, where do they live, they live upstairs, वो ऊपर रहते हैं। तो यहाँ पे अपस्टेयर्स जो है ये प्लेस के बारे में बता रहा है, तो ये है adverb of place. Next है adverb of time. A word that tells us when something happens is called an adverb of time. ऐसे वर्ड जो हमें ये बताएं कि कोई काम कब हुआ है, व्हेन का आंसर करें, तो उन्हें कहते हैं adverb of time. Example से भी इनको अच्छी तरह समझते हैं। Sana will come soon. Sana will come, when will she come? She will come soon. तो सून हमें बता रहा है कि वो जल्दी आएगी। कब आएगी? जल्दी आएगी। I take a bath daily. I take a bath, मैं नहाता हूँ। कब नहाते हैं? रोज़ाना नहाने का काम किया जाता है, तो डेली यहाँ पे adverb of time है। We should not go to bed, हमें कब बेड पे नहीं जाना चाहिए? लेट। तो लेट हमें कब के बारे में आंसर दे रहा है, तो लेट यहाँ पे adverb of time है। तो ऐसे वर्ड जो हमें बताएं कि एक्शन कब हुआ था, उनको कहते हैं adverb of time. Next है adverb of frequency. The word which tells how often something happens is called an adverb of frequency, यानी कोई काम कितनी मर्तबा हुआ है, एक दफ़ा, दो दफ़ा, दोबारा, कभी हुआ है या कभी नहीं हुआ है, इसके बारे में बताते हैं। सेल्डम हुआ है, सम टाइम हुआ है, यूजली हुआ है या ऑफन हुआ है। ये सारे वर्ड adverb of frequency में आते हैं। जैसे I shall again talk to you, मैं आपसे दोबारा बात करूँगी। कितनी मर्तबा बात का आ, काम करने का जिक्र हुआ है, अगेन दोबारा करने का। Have you ever met him, क्या आप उनसे कभी मिले हैं? कितनी मरतबा मिलने की बात हुई है? एवर, कभी आप मिले हैं?
You have met me just once, आप मुझसे बस एक मरतबा ही मिली हैं। कितनी मरतबा मिलने की बात की जा रही है? बस एक मरतबा मिलने की। समटाइम्स का मतलब होता है कभी कभार हुआ है, 25 से 75% तक। नेवर कभी नहीं हुआ, 0%। ऑफन अक्सर होता है, 75 से 90% उसमें चांसेस हम दे रहे होते हैं। यूजली कभी कभार 90 से 99, या आम तौर पे हम कहते हैं यूजली होता है, आम तौर पे होता है 99%। ऑलवेज या रेगुलर 100% रेगुलर होता है, बाकायदगी से होता है, हम ऑलवेज हमेशा होता है। तो ये सारे वर्ड्स भी adverb of frequency में आ जाते हैं। नेक्स्ट है adverb of degree. कोई काम कितनी शिद्दत से किया गया, उसका क्या लेवल क्या है, दर्जा क्या है, ये बताता है इंटेंसिटी के बारे में और डिग्री ऑफ एन एक्शन के बारे में कि उसका दर्जा क्या है, उसका लेवल क्या है। जैसे the tea was extremely hot, चाय कैसी थी, बहुत ज़्यादा गर्म थी, यानी उसकी जो गर्मी थी वो एक्सट्रीमली थी, शिद्दत वाली थी, बहुत ज़्यादा थी, तो एक्सट्रीमली शिद्दत को बता रहा है। सहर इज़ जस्ट लीविंग, सहर अभी जा रही है। शी हैज़ ऑलमोस्ट फिनिश, वो तकरीबन काम कर चुकी है अपना, तो उसका लेवल क्या है, तकरीबन काम हो गया हुआ है। तो ये डिग्री के बारे में बताता है, इंटेंसिटी के बारे में बताता है। नेक्स्ट है adverb of quantity. Adverb of quantity जो होता है ये जो जवाब देता है, ये जो मिकदार जाहिर करना, क्वांटिटी का मतलब होता है मिकदार जाहिर करना, और जो आंसर इसके होते हैं वो ज़्यादातर हाउ मच का जवाब दे रहे होते हैं। Adverb of quantity जो है ये हाउ मच का आंसर दे रही होती है, कितना ज़्यादा है। I am very sorry, how much, कितना ज़्यादा सॉरी है, वेरी सॉरी, बहुत ज़्यादा शर्मिंदा है। I am very sorry, sorry मैं बहुत ज़्यादा शर्मिंदा। He has little milk, how much milk, little milk, थोड़ा सा दूध। ही इज़ क्वाइट वेल, वो बिल्कुल ठीक है। हाउ मच, कितना ठीक है, क्वाइट वेल, क्वाइट का मतलब होता है बिल्कुल ठीक है। तो इस तरह के सारे वर्ड्स को हम कहते हैं adverb of quantity, जो मिकदार की बात करते हैं। अब इसमें कई दफ़ा इनफ आ जाता है, काफ़ी है, कितना है, काफ़ी है। I am too tired to walk, मैं बहुत थक गया हूँ कि मैं चल भी नहीं सकता। कितना थक गया हूँ, बहुत थक गया हूँ। या ही हैज़ मच मनी, इसके पास बहुत सा पैसा है। हाउ मच, कितना पैसा है, बहुत सा पैसा है। तो ये सारे वर्ड जो होते हैं ये भी आ जाते हैं adverb of quantity में। तो आई होप आपको इसके अच्छे से समझ आ गई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.